हे गाइस नमस्कार, आप लोगों का Top Ten Classes के प्यारे से यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। गाइस आज की lecture में हम लोग बात करने वाले हैं कक्षा बारह की भौतिक विज्ञान। इससे पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने रदरफोर्ड के अल्फा प्रकीर्णन का प्रयोग पढ़ा था, साथ में हमने थोड़ी बेसिक जानकारी ली थी। आज हम जानेंगे प्यारे बच्चों, आज की क्लास में हमारी सबसे पहली टॉपिक रहेगी नाभिक के आकार का आकलन। अल्फा प्रकीर्णन के प्रयोग के आधार पर किसी भी परमाणु के नाभिक के आकार का आकलन हम कर सकते हैं प्यारे बच्चों। आज हम नाभिक के आकार का आकलन करेंगे और बात ध्यान से समझना, नाभिक के आकार के आकलन पे एक दो क्वेश्चन करेंगे प्यारे बच्चों, क्योंकि वो दोनों के आपके इस फार्मूले पे न्यूमेरिकल एग्जाम में अधिकतर पूछता है प्यारे बच्चों। साथ में रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल पढ़ेंगे और रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल में जो कमियां रह गई थी उनको पढ़ेंगे प्यारे बच्चों। तो चलिए क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप चैनल पे नए आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा प्यारे बच्चों, और वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। चलिए क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहली टॉपिक है नाभिक के आकार। इस हम नाभिक के आकार का आकलन इस प्रकार निकालेंगे कि इससे जब हमने बात किया था कि रदरफोर्ड ने अल्फा प्रकीर्णन का प्रयोग किया था। अल्फा प्रकीर्णन का प्रयोग क्या था कि जब किसी परमाणु के पास अल्फा कण जाता था, जब किसी परमाणु के पास अल्फा कण जाता था तो जो परमाणु के नाभिक से होकर गुजरता था वो अल्फा कण पुनः जिस मार्ग से गया रहता था प्यारे बच्चों उसी मार्ग से वापस लौट आता था। यही होता था ना। तो हम मान लेते हैं कि माना कोई अल्फा कण है जो कि नाभिक के पास जाता है और नाभिक से टकरा कर क्या आता है, लौट आता है। तो प्यारे बच्चों नाभिक के पास नहीं जाता था, नाभिक से पहले ही टकरा कर क्या कर, कर जाता था, लौट जाता था। तो जितनी वो जहां तक पहुंच जा रहा है प्यारे बच्चों, जहां तक वो पहुंच पा रहा होगा वो उसकी निकटतम दूरी होगी। अर्थात कोई भी अल्फा कण नाभिक के कितने निकटतम दूरी तक पहुंच सकता है वो अल्फा कण के वेग के ऊपर निर्भर करता है प्यारे बच्चों। अर्थात किसी भी नाभिक का आकार, किसी भी परमाणु के नाभिक का जो आकार होता है प्यारे बच्चों वो अल्फा कण के वेग के ऊपर डिपेंड करता है कि अल्फा कण कितनी तेजी से गतिशील है, उसी हिसाब से उसके आकार का हम लोग क्या करते हैं, आकलन करते हैं प्यारे बच्चों। ध्यान से देखिएगा, हमने जैसे मान लिया कि ये कोई क्या है, नाभिक है, ये क्या है, कोई एक नाभिक है। थोड़ा सा और हम लोग इसको बढ़िया से बना दे थोड़ा, ये ठीक, ये कोई नाभिक हो गया, इसका मान लेते हैं इसका जो परमाणु क्रमांक है वो क्या है, जेड ई है। ठीक, ध्यान से देखिएगा प्यारे बच्चों। अब हमने क्या कहा कि कोई जो है अल्फा कण, कोई गतिमान अल्फा कण जो है इससे क्या होता है, इससे इसकी ओर गति कर रहा है, कोई गतिमान अल्फा कण इसकी तरफ क्या हो रहा है, जा रहा है प्यारे बच्चों। ध्यान से देखिएगा, ये कोई गतिमान अल्फा कण है जो कि इसकी तरफ क्या हो रहा है, जा रहा है। अब जब ये नाभिक से नाभिक के पास तो जाता है, धीरे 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 करके जाता, परंतु जैसे जैसे ये अल्फा कण नाभिक के पास जाता है, जैसे जैसे ये अल्फा कण नाभिक के पास जाता है, इस अल्फा कण की जो गतिज ऊर्जा होती है वो कम होती जाती है और गतिज ऊर्जा स्थितिज ऊर्जा में बदलती जाती है। और एक समय आता है प्यारे बच्चों कि नाभिक के कुछ दूर पहले ही नाभिक से कुछ दूरी रह जाती है तो इसकी जो गतिज ऊर्जा होती है वो नगण्य हो जाती है, अर्थात गतिज ऊर्जा पूर्ण रूप से स्थितिज ऊर्जा में बदल जाती है। एक बार फिर से समझिएगा कि हमने पढ़ा था प्यारे बच्चों कि जो अल्फा कण होता है वो फुल धनावेश होता है और नाभिक भी क्या है, धनावेश है। तो ये जब अल्फा कण नाभिक की तरफ जाएगा, अल्फा कण जब नाभिक के पास जाएगा तो प्लस वाले प्लस को क्या करते हैं, प्रतिकर्षण करते हैं, अर्थात ये नाभिक अल्फा कण को अपने पास आने नहीं देता। परंतु अल्फा कण की गति अधिक होने के कारण अल्फा कण नाभिक के पास जाता है। नाभिक के कुछ दूर पहले ही ये अल्फा कण की जो गतिज ऊर्जा होती है वो प्यारे बच्चों क्या हो जाती है, समाप्त हो जाती है, अर्थात गतिज ऊर्जा स्थितिज ऊर्जा में क्या हो जाती है, बदल जाती है। तो मान लेते हैं प्यारे बच्चों जो ये अल्फा कण था, ये अल्फा कण, अब आगे इसका रिजल्ट आप ध्यान से देखिए। अब ये अल्फा कण गतिमान था, ये अल्फा कण इसके पास आया, कुछ दूर पर अल्फा कण चलने के बाद ये आपकी नाभिक हो गई। एक बार फिर से मैं बना रहा, और मान लेते हैं कि जो आपका अल्फा कण है वो यहां तक पहुंचा होगा। ये आपका जो अल्फा कण है वो गतिमान होकर जो है यहां तक पहुंचा था और ये आपका नाभिक हो गया। हम मान लेते हैं प्यारे बच्चों कि ये जो अधिकतम दूरी है, ये जो अधिकतम दूरी है वो कितना है, are not के बराबर है। कितना है, are not के बराबर है। तो ये इसकी क्या कहलाएगी, त्रिज्या कहलाएगी। थोड़ा सा अगर हम लोग और पास लेके जाएं इस अल्फा कण को, थोड़ा सा और पास लेके जाएं तो और बढ़िया रहेगा। मान लेते हैं प्यारे बच्चों कि जो अल्फा कण है वो आपका यहां तक पहुंच गया, अल्फा कण यहां तक पहुंच गया। तो ये, ये जो कम से कम ये जो न्यूनतम दूरी होती है, यही न्यूनतम दूरी ही उस समय नाभिक की क्या कहलाती है, त्रिज्या कहलाती है। प्यारे बच्चों एक बार आप फिर से समझिएगा, मैं एक बार आपको फिर से बता रहा हूं कि यहां पर कोई अल्फा कण है जो कि गतिमान है, जो कि वी वेग से क्या है, गतिमान है, वी वेग से क्या है, गतिमान है। वी वेग से चलते हुए किसी नाभिक के पास जा रहा है। अब ये नाभिक के पास पूरा पहुंच नहीं पाएगा, नाभिक से कुछ दूरी पर ही इसकी गतिज ऊर्जा पूर्ण रूप से समाप्त हो जाएगी, इसकी गतिज ऊर्जा स्थितिज ऊर्जा में बदल जाएगी। अब गतिज ऊर्जा स्थितिज ऊर्जा में बदल जाएगी। मान लेते हैं अगर ये यहां तक पहुंचा होगा तो नाभिक की त्रिज्या यहां तक हो जाएगी, यहां तक होता तो नाभिक की त्रिज्या यहां तक होती, यहां तक होता तो यहां तक होता। तो मतलब हम मान लेते हैं कि वो जो नाभिक, वो आपका अल्फा कण है वो नाभिक के यहां तक है, कुछ दूरी पर। तो मान लेते हैं वो दूरी क्या है, are not है। मतलब नाभिक के, नाभिक से या हम कह दें अल्फा कण are not दूरी तक पहुंच पाता है और उसकी जो गतिज ऊर्जा होती है वो स्थितिज ऊर्जा में क्या हो जाती है, बदल जाती है। प्यारे बच्चों तो ये जो चीजें हमने हमको लिखा था या जो हमने चीजें समझा है वही चीजें क्या कर लेते हैं, लिख लेते हैं और इसके आकार को आराम से बिल्कुल ज्ञात कर लेंगे प्यारे बच्चों। तो प्यारे बच्चों ध्यान से देखिएगा हमने क्या लिखा है। माना कोई नाभिक पर जो आवेश है, ये जो नाभिक है उसका आवेश ZD है और जो अल्फा कण है उसका आवेश कितना है प्यारे बच्चों, दो इलेक्ट्रॉन है। साथ में जो अल्फा कण है वो मान लेते हैं कि नाभिक के निकटतम कितनी दूरी पर पहुंचता है या निकटतम पहुंचने की दूरी क्या है प्यारे बच्चों, आर नॉट है। मतलब वो नाभिक से आर नॉट दूरी पहले ही अल्फा कण रुक जाएगा। इस बात को आप ध्यान से समझिएगा। हमने क्या कहा कि मान लेते हैं कि नाभिक से आर नॉट दूरी पर, आर नॉट की दूरी पर ही अल्फा कण रुक जाता है, अर्थात अल्फा कण की जो गतिज ऊर्जा होती है वो स्थितिज ऊर्जा में क्या हो जाती है, बदल जाती है। तो प्यारे बच्चों अब हम ज्ञात करेंगे इस स्थिति में अल्फा कण, तो इस स्थिति में अल्फा कण की क्या हो जाएगी, स्थितिज ऊर्जा। तो स्थितिज ऊर्जा को प्यारे बच्चों हम लोग यू से व्यक्त करते हैं। ध्यान देना, यही स्थितिज ऊर्जा ही गतिज ऊर्जा में बदल जाती है। यू बराबर क्या हो जाता है, के हो जाता है। बराबर हमने पढ़ा वन बटे फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, इस पे आवेश कितना है प्यारे बच्चों, जेड ई है, और इस पे कितना आवेश है, कहां गया प्यारे बच्चों, टू ई है। कितना है, टू ई बटे बीच की दूरी कितनी है, आर नॉट. तो यहां हो जाएगा आर नॉट हो जाएगा। क्या इतनी बातें आपकी क्लियर हो गई प्यारे बच्चों? बिल्कुल। तो यहां क्या आ जाएगा, के बराबर वन बटे फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, इनका गुणा कर देंगे तो टू जेड ई का स्क्वायर बटे क्या आ जाएगा, आर नॉट आ जाएगा। ठीक, अब हमको आर नॉट ज्ञात करना क्योंकि नाभिक की त्रिज्या चाहिए, तो आर नॉट यहां पर आ जाएगा, के यहां पर चला जाएगा प्यारे बच्चों। तो आर नॉट बराबर क्या आ जाएगा, वन बटे four pi epsilon naught two Z E का स्क्वायर बटे कितना आ जाएगा, के। तो ये रहा नाभिक की त्रिज्या, समीकरण नंबर एक। इस प्रकार आप नाभिक की त्रिज्या ज्ञात कर सकते हैं। ठीक, जहां के है क्या है, अल्फा कण की गतिज ऊर्जा। अब हम मान लेते हैं कि माना अल्फा कण का द्रव्यमान क्या है, यम। माना अल्फा कण का द्रव्यमान, अल्फा कण का द्रव्यमान यम अल्फा तथा वेग तथा वेग वी अल्फा है तो है तब गतिज ऊर्जा, तब गतिज ऊर्जा जो होगा वो होगा हाफ यम वी स्क्वायर होता है, गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला यम वी स्क्वायर होता है ना, तो यम के स्थान पे यम अल्फा है और वी अल्फा का स्क्वायर हो जाएगा। क्या इतनी बात आप समझे? इस के की वैल्यू हम समीकरण एक में रख देंगे, बस के का मान समीकरण एक में रखने पर, तो समीकरण एक क्या है प्यारे बच्चों, ये है आर नॉट इक्वल टू कितना हो जाएगा, वन बटे फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, फिर क्या है टू जेड ई का स्क्वायर पूरे के बटे के, के के स्थान पे क्या हो जाएगा ये half M alpha V alpha का स्क्वायर, ये दो ऊपर पहुंच जाएगा, क्या आ जाएगा are not equal to one बटे four pi epsilon naught दो दूनी चार हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, चार जेड ई स्क्वायर बटे क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, यम अल्फा और वी अल्फा का स्क्वायर। तो अब हम यहां से नाभिक की जो आकार है उसको हम गणितीय फार्मूले में या हम कहते हैं कि संख्यात्मक मान are not, यहां से हम नाभिक के त्रिज्या का संख्यात्मक मान ज्ञात कर सकते हैं। यहां से अब हम सबकी वैल्यू जान लेते हैं। जैसे हमने कहा कि मान लेते हैं ये जो नाभिक है या ये जो नाभिक है वो किसका है, सोने का है। किसका है प्यारे बच्चों, गोल्ड है। क्या है, गोल्ड है। तो गोल्ड का जो परमाणु क्रमांक होता है वो कितना होता है, उन्यासी होता है। कितना होता है, उन्यासी, सेवेंटी नाइन। अर्थात यहाँ जेड की वैल्यू जो होगी वो सेवेंटी नाइन हो जाएगा। अब अल्फा कण का द्रव्यमान हम जानते हैं प्यारे बच्चों, इसका जो वेग होगा वो हम मान लेंगे कुछ, उसके बाद इसकी वैल्यू हम जाते हैं नौ गुणे दस घाते नौ होता है। तो हम इसको रखकर, तो प्यारे बच्चों यहां से देखिए जो जेड की वैल्यू होती है वो उन्यासी है। कब होगा जेड की वैल्यू उन्यासी, जब हम मान लेंगे कि ये जो नाभिक है वो किसका है, सोने का है, या हम कह दें कि यहाँ पर मान लें कि ये जो परमाणु है वो सोने का परमाणु था। किसका था प्यारे बच्चों, सोने का। तो जिसका परमाणु रहेगा उसका हम परमाणु क्रमांक यहाँ पर रख देंगे, बस यही मतलब होता है। और जो अल्फा कण है उसका अधिकतम वेग मान लिया गया कि दो दशमलव एक गुणे दस घाते सात मीटर प्रति सेकंड होता है। और प्यारे बच्चों अल्फा कण का जो द्रव्यमान है वो छह दशमलव सात गुणे दस घाते माइनस सत्ताईस के जी होता है। और इसकी जो पूरी वैल्यू होती है ना, वो पूरी वैल्यू होती है प्यारे बच्चों नौ गुणे दस घाते नौ, ये आप फर्स्ट चैप्टर में ही पढ़ते आ रहे हैं। तो अब हम क्या निकालेंगे, यहाँ are not की वैल्यू कितनी आ जाएगी, इसकी वैल्यू आएगी नौ गुणे दस घाते नौ इंटू चार इंटू जेड, जेड के स्थान पर कितना है उन्यासी इंटू प्यारे बच्चों ई, ई का मान कितना है, ई का मान होता है एक दशमलव छह गुणे दस घाते माइनस उन्नीस का स्क्वायर हो जाएगा। फिर पूरे के बटे कितना होगा प्यारे बच्चों, यम अल्फा, यम अल्फा का मान यहाँ पर है छह दशमलव सात गुणित दस घाते माइनस सत्ताईस, ठीक। और वी अल्फा, वी अल्फा कितना है प्यारे बच्चों, वी अल्फा आपका है दो दशमलव एक गुणे दस घाते सात का स्क्वायर हो जाएगा। इस प्रकार प्यारे बच्चों आप इसको हल कर सकते हैं। अब ध्यान से देखिएगा, आप चाहो तो इन्हें हल कर सकते हैं। नौ चौके छत्तीस गुणे उन्यासी एक तरफ करिए, ठीक। अब ध्यान से देखिए, उन्नीस दुना कितना हो जाएगा अड़तीस, तो ये दस घाते नौ और उन्नीस दुना अड़तीस, तो दस घाते माइनस अड़तीस हो जाएंगे प्यारे बच्चों। आगे छह दशमलव सात गुणित ये दो दशमलव एक का गुणा दो बार होगा तो दो दशमलव एक गुणे दो दशमलव एक होगा, तो सत्ताईस है दस घाते माइनस सत्ताईस, और यहाँ सात दूनी चौदह, तो दस घाते कितना है चौदह है। ध्यान से देखिए कुछ पावर कट जाएंगे, जैसे ये सत्ताईस कटेगा तो यहाँ सत्ताईस कटेगा तो माइनस ग्यारह बचेगा, यहाँ से कटेगा तो नौ कट जाएगा तो यहाँ कितना बचेगा पांच बचेगा, ठीक। अब जो बचा वो लिख लीजिए, तो छत्तीस गुणे उन्यासी गुणे वहां कितना बचा है, दस घाते माइनस ग्यारह बचा है। और यहाँ यहाँ ध्यान दीजिए छह दशमलव सात गुणे दो दशमलव एक गुणे दो दशमलव एक, यहाँ सत्ताईस कट गया था, यहाँ बचा है पांच, तो गुणे दस घाते पांच कितना बचा है प्यारे बच्चों, गुणे दस घाते पांच। अब ये पांच ऊपर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, ग्यारह पांच क्या हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। बाकी भाग गाइस यहाँ पर देखिएगा कि आपसे यहाँ एक भूल हो रही थी प्यारे बच्चों, क्या भूल थी कि एक दशमलव छह हम लोग भूल रहे थे साथ में, तो इसको हम फिर से कर लेते हैं ध्यान से। अब हम क्या करते हैं, नौ गुणे चार, नौ चौके छत्तीस गुणे उन्यासी और यहाँ एक दशमलव छह का होल स्क्वायर है तो एक दशमलव छह गुणे एक दशमलव छह कर देंगे पूरे के बटे छह दशमलव सात है गुणे दो दशमलव एक का गुणा दो बार कर देंगे, दो दशमलव एक गुणे दो दशमलव एक कर देंगे। फिर अब यहाँ देखिए ये गुणे दस घाते कितना है नौ और कितना उन्नीस दूनी अड़तीस, तो दस घाते माइनस कितना हो जाएगा अड़तीस हो जाएगा। ठीक, ध्यान से देखिएगा। अब यहाँ कितना है दस घाते माइनस सत्ताईस है और सात दूनी कितना है चौदह, दस घाते चौदह। ध्यान से देखिए अब क्या होगा कि ये कैंसिल करेगा तो यहाँ पांच बचेगा और यहाँ सत्ताईस कैंसिल करेगा तो यहाँ कितना बचेगा ग्यारह बचेगा। ठीक, अब ध्यान से देखिएगा तो कितना है प्यारे बच्चों छत्तीस गुणे उन्यासी गुणे उसका गुणा कर देंगे तो एक दशमलव छह गुणे एक दशमलव छह पूरे के बटे छह दशमलव सात गुणे दो दशमलव एक गुणे दो दशमलव एक। ठीक, अब नीचे कितना बचा है, ऊपर दस घाते माइनस ग्यारह बचा था और नीचे कितना बचा था दस घाते पांच, ये प्लस पांच ऊपर जाएगा तो माइनस पांच हो जाएगा, ग्यारह पांच क्या हो जाएगा सोलह, और उनको हम गुणा कर देते हैं सबका भैया। तो गाइस ध्यान से देखिएगा, अब आप इन सबको हल करोगे, इन सबको हल करेंगे ना तो are not का मान आएगा दो दशमलव पांच गुणे दस घाते माइनस चौदह मीटर। तो जो ना सोने के परमाणु की नाभिक की त्रिज्या आई प्यारे बच्चों वो कितना आई दो दशमलव पांच गुणे दस घाते माइनस चौदह मीटर। यानी यदि जो परमाणु क्रमांक यदि जो परमाणु है वो सोने का होगा तो हम अल्फा कण के उपयोग के द्वारा, अल्फा कण के प्रकीर्णन के कारण अल्फा कण की गति जो होगी अगर दो दशमलव एक गुणे दस घाते सात मीटर प्रति सेकंड हो, यदि अल्फा कण का जो वेग है वो दो दशमलव एक गुणे दस घाते सात मीटर प्रति सेकंड हो और परमाणु सोने का हो तो उस परमाणु के नाभिक की जो त्रिज्या होगी प्यारे बच्चों वो दो दशमलव पांच गुणे दस घाते माइनस चौदह मीटर के क्या होगा, बराबर होगा। इस प्रकार हम किसी भी परमाणु के नाभिक का आकार ज्ञात कर सकते हैं प्यारे बच्चों। उम्मीद है कि आपको जरूर ये प्रोसेस समझ में आया होगा। आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और प्यारे बच्चों कहीं भी किसी भी प्रकार की डाउट हो तो कमेंट सेशन में प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिएगा कि सर मुझे ये चीज क्लियर नहीं हुआ। आप इस फार्मूले को ध्यान से देखिए, अब इसी पे आपके एग्जाम में दो बेहतरीन सवालें कई बार वो सवालें पूछी गई हैं। एक सवाल मैं लगा लेता हूं प्यारे बच्चों और एक सवाल आपके लिए छोड़ देंगे, उस सवाल को आप लगा के उसका जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए। तो गाइस ध्यान से देखिएगा, सवाल क्या है, एक अल्फा कण जिसकी गतिज ऊर्जा 40 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट है तो सोने के नाभिक के कितने निकट वो पहुंच सकता है। मतलब आपको आर नॉट बताना है प्यारे बच्चों। तो सबसे पहले ध्यान से देखिएगा, सोने का नाभिक है तो सोने का परमाणु क्रमांक होता है 79, ठीक, ये लिख लेंगे। आगे दिया क्या है कि गतिज ऊर्जा 40 मेगा, मेगा मतलब हम 10 घाते 6 यूज करेंगे प्यारे बच्चों। इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन वोल्ट को हम जूल में बदल देंगे तो एक दशमलव छह गुणित दस घाते माइनस उन्नीस, उन्नीस में से छह कम हो जाएगा तो तेरह हो जाएगा, और ये 40 गुणे एक दशमलव छह गुणे उन्नीस में से छह कम हो जाएगा तो तेरह हो जाएगा प्यारे बच्चों। ध्यान से देखिएगा, अब एक जीरो यहां पर भी है तो सोलह चौके चौसठ, तो एक जीरो यहां पर है प्यारे बच्चों तो एक कम कर देते हैं तो चार गुणे एक दशमलव छह यहाँ दस घाते माइनस बारह हो जाएगा, ठीक। अब गुणा कर दीजिए सोलह चौके चौसठ तो छह दशमलव चार गुणित दस घाते माइनस बारह जूल आ जाएगा। ये के की वैल्यू आ गई, ठीक, के हो गया, जेड हो गया। अब आपको क्या कर रहा है प्यारे बच्चों, आर नॉट ज्ञात करने के लिए, तो बिल्कुल फार्मूला पे हम लोग चलेंगे। नाभिक का आकार क्या कहता है, are not equal to one बटे four pi epsilon naught Z E into क्या हो जाएगा टू ई बटे क्या था, के था, यही था ना। अब इस टोटल की वैल्यू नौ गुणित दस घाते नौ होता है और जेड ई ध्यान से देखिए तो जेड ई खुद दिया है प्यारे बच्चों कितना है उन्यासी है, और टू ई, ई के स्थान पे क्या है एक दशमलव छह गुणे दस घाते माइनस उन्नीस, ठीक ना। अब पूरे के बटे के, के का मान कितना है छह दशमलव चार गुणे दस घाते, तो प्यारे बच्चों देखिए यहां पर एक चीज आप भूल गए, ये जो ई है, ठीक, इस ई की वैल्यू हम यहां पर रखेंगे तो गुणे एक दशमलव छह गुणे दस घाते माइनस उन्नीस, ठीक, इस बात को ध्यान देना। हम इस जेड की वैल्यू यहाँ उन्यासी रखे थे, ई को ध्यान हम लोग नहीं दिए, तो ध्यान से देखना। अब देखिए ये पावर बारह इनको काट देगा, वहां माइनस सात बचेगा, ठीक। आगे सोलह के सोलह, सोलह चौके कितना हो जाएगा चौसठ, तो कितना आ जाएगा जीरो दशमलव चार, ठीक। जीरो चार यहाँ कटा देंगे तो कितना आ जाएगा जीरो दशमलव चार आ जाएगा, ठीक। यहाँ कितना आ जाएगा जीरो दशमलव एक आ जाएगा, कितना आ जाएगा जीरो दशमलव एक।
ठीक, कितना आएगा प्यारे बच्चों यहाँ? जीरो दशमलव एक आएगा ना, इस बात को ध्यान दीजिएगा। अब आगे बचा क्या है आपका, नौ गुणे दस घाते नौ गुणे उन्यासी गुणे दो, और कितना बचा है यहाँ देखिए गुणे जीरो दशमलव चार है, उन्नीस और सात छब्बीस है, उन्नीस सात कितना छब्बीस, तो दस घाते माइनस छब्बीस, और नीचे क्या बचा है जीरो दशमलव एक, तो ये हम पॉइंट काटेंगे तो ऊपर एक दस और लग जाएगा, ठीक ना। अब देखिए दस के पावर यहाँ एक है, एक और नौ मिलके दस हो जाएंगे, तो नौ गुणे उन्यासी गुणे दो गुणे, या देखिए प्यारे बच्चों अगर हम पॉइंट काटते हैं तो ये दस हो जाएगा, इस दस से आप विदाई कर दीजिए तो कहानी खत्म रहेगी। तो दो गुणे कितना है चार है, हो गया ना, नौ उन्यासी दो और चार सब आ गए, और छब्बीस में से नौ घटा दीजिए, छब्बीस में से नौ घटाएंगे तो कितना आ जाएगा सत्रह, कितना आएगा सत्रह, तो दस घाते माइनस सत्रह आ जाएगा प्यारे बच्चों। गुणा कर दीजिए तो गुणा करने के बाद जो आपका आंसर आएगा वो आपको प्राप्त हो जाएगा प्यारे बच्चों। क्या प्राप्त, तो गुणा करेंगे तो छप्पन अट्ठासी आएगा, कितना आएगा छप्पन अट्ठासी गुणे दस घाते माइनस सत्रह, ठीक। तो हम क्या करते हैं प्यारे बच्चों कि अब इसको हम इधर अंक ला, पॉइंट जो यहाँ पर है तो एक दो तीन, तीन अंक पॉइंट हम इधर लाएंगे तो पांच दशमलव छह, जब हम तीन अंक इधर लाए हैं तो तीन ठो इसमें प्लस कर देंगे तो दस घाते माइनस सत्रह प्लस तीन हो जाएगा, तो पांच दशमलव छह गुणे दस सत्रह में से तीन कर कम हो जाएगा तो चौदह हो जाएगा। तो प्यारे बच्चों जो अब आपका नाभिक का आकार होगा वो कितना आएगा, पांच दशमलव छह गुणे दस घाते माइनस चौदह मीटर के बराबर आएगा। कब, जब इलेक्ट्रॉन अल्फा कण की गतिज ऊर्जा 40 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट होगा तब के लिए इसकी त्रिज्या ये है। तो इस प्रकार प्यारे बच्चों हम सवाल को क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं। अब आपको जो है किसका रिप्लाई कमेंट बॉक्स में देना है कि अगर प्यारे बच्चों यहाँ पर जो 40 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट है यहाँ पर हटाकर हम क्या कर देते हैं कि 20, ठीक, 20 इलेक्ट्रॉन वोल्ट कर देते हैं, 20 इलेक्ट्रॉन वोल्ट कर देते हैं। तो अब आपको बताना है कि इसकी गतिज ऊर्जा कितनी होगी, ठीक। तो आप उसका जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर कीजिएगा, इसी आधार पर लगेगा। आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिए। फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक रदरफोर्ड का परमाणु। तो गाइस हमारी जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल। उनमें रदरफोर्ड ने अपना क्या सिद्धांत बताया था प्यारे बच्चों। ऐसा नहीं कि आप लोग सोच रहे होंगे कि सर जी इससे पहले रदरफोर्ड का अल्फा प्रकीर्णन प्रयोग बताए थे तो वहां पर कुछ बातें बताए, तो प्यारे बच्चों वहां पर अल्फा प्रकीर्णन प्रयोग से जो निष्कर्ष निकला था वो चीज हमने बताया था, वहां से भी कुछ चीजें यहां पर ली गई हैं प्यारे बच्चों। तो आइए हम समझते हैं कि रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल क्या होता है। सबसे पहला बताया कि जब उन्होंने ये देखा था कि अल्फा कणे जो है स्वर्ण की पन्नियों को कुछ पार कर गई थी, लगभग 80 अल्फा कण जो है सोने की पन्नी को पार कर गए 100 कणों में से। तो उन्होंने कह दिया कि भाई परमाणु का अधिकांश भाग जो होता है खोखला होता है, खाली होता है, गोला होता है प्यारे बच्चों, वहां पर कुछ भी नहीं होता, वहां पर रोकने टोकने वाला कोई भी नहीं, आओ और जाओ, आओ और जाओ। तो प्यारे बच्चों उस पर उन्होंने सबसे पहला बताया कि परमाणु का जो अधिकांश भाग होता है वो खोखला गोला होता है, एज ए खोखले गोले नुमा प्यारे बच्चों, जिसकी जो त्रिज्या होती है वो दस घाते माइनस दस मीटर कोटि की होती है। यानी जो परमाणु की जो त्रिज्या होती है, खोखले गोले की जो त्रिज्या होती है वो दस घाते माइनस दस मीटर कोटि की होती है, जिसे हम क्या कहते हैं प्यारे बच्चों, नाभिक कहते हैं। जिसे हम क्या कहते हैं, नाभिक कहते हैं प्यारे बच्चों। यानी कहने का मतलब है कि परमाणु के अंदर जो एक दस घाते माइनस दस मीटर कोटि की है उसे हम कहते हैं नाभिक। ध्यान से अगला, अगली पॉइंट क्या करा कि अगली पॉइंट है प्यारे बच्चों कि परमाणु का जो समस्त धनावेश होता है, परमाणु में जितना भी धनावेश होगा, जितने भी धनावेश होंगे, सारे धनावेश परमाणु के केंद्र में स्थित होता है, परमाणु के केंद्र में या परमाणु के नाभिक में होता है प्यारे बच्चों। ये आपकी सेकंड पॉइंट है, ये रदरफोर्ड का सेकंड कथन था। थर्ड कथन में उन्होंने क्या बताया कि नाभिक के चारों ओर, नाभिक के चारों ओर दस घाते माइनस दस मीटर कोटि की त्रिज्या, यानी नाभिक के चारों ओर जो खोखला गोला है उस खोखले गोले में इलेक्ट्रॉन वितरित है, इलेक्ट्रॉन फैले हुए हैं। इन्होंने प्रोटॉन का जगह कहां बताया, परमाणु के केंद्र में, धनावेश का जगह प्रोटॉन के परमाणु के केंद्र में बताया प्यारे बच्चों, और इलेक्ट्रॉनों की जो जगह है वो बता दिए कि नाभिक के चारों ओर जो दस घाते माइनस दस मीटर कोट की खोखला गोला है उसी में इलेक्ट्रॉन भैया कुल फैले हैं, यही बताया। देख लीजिए, नाभिक के चारों ओर दस घाते माइनस दस मीटर कोट की त्रिज्या के खोखले गोले में इलेक्ट्रॉन क्या है, वितरित है प्यारे बच्चों। अब आपकी जो लास्ट उन्होंने बताया, जब लोगों ने पूछा कि इलेक्ट्रॉन नाभिक में क्यों नहीं गिर जाते, जब इलेक्ट्रॉन, ये आपका परमाणु हो गया, ये आपका नाभिक हो गया, आप बोल रहे हैं कि इलेक्ट्रॉन यहां वितरित है, इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर फैले हैं, तो नाभिक तो धनावेश हुआ। तो जब लोगों ने पूछा कि इलेक्ट्रॉन नाभिक में क्यों नहीं गिर जाते, तो रदरफोर्ड ने इसके लिए भी एक मॉडल, एक परिकल्पना प्रस्तुत कर दिए, एक परिकल्पना बता दिए प्यारे बच्चों कि जब लोगों ने पूछा कि इलेक्ट्रॉन भैया खोखले गोले में फैले हुए हैं तो ये इलेक्ट्रॉन आखिर नाभिक में क्यों नहीं गिर जाता, तो रदरफोर्ड ने एक परिकल्पना प्रस्तुत किया कि इलेक्ट्रॉन जब स्थिर होता तब इलेक्ट्रॉन गिरता, इलेक्ट्रॉन स्थिर नहीं है, इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर वृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगा रहा है। यही बताया उन्होंने कि इलेक्ट्रॉन स्थिर नहीं रहते बल्कि नाभिक के चारों ओर वो चक्कर लगाते रहते हैं, चक्कर लगाने के कारण वो नाभिक में गिरते नहीं है प्यारे बच्चों, क्योंकि आपको पता है कि हम लोग जब कुछ भी वस्तु वृत्ताकार चक्कर करती रहती है तो उस पर एक अभिकेंद्र बल लगता है, अभिकेंद्र बल के कारण वो जो इलेक्ट्रॉन होता है वो नाभिक में गिरता नहीं। इस प्रकार प्यारे बच्चों ये रदरफोर्ड के मॉडल थे। अब हम समझेंगे रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल में कमियां, अर्थात रदरफोर्ड के मॉडल की कमी क्या थी प्यारे बच्चों। तो आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिएगा, फिर हम बात करेंगे रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल की कमियां। क्लास की लास्ट टॉपिक है रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल की कमियां। प्यारे बच्चों रदरफोर्ड के सिद्धांत में भी कुछ कमियां रह गई रदरफोर्ड के मॉडल में। रदरफोर्ड के मॉडल के द्वारा किन्हीं इन दो चीजों की व्याख्या नहीं की जा सकी। सबसे पहला कि परमाणु के अस्थायित्व की व्याख्या करने में रदरफोर्ड का जो मॉडल था वो असफल रहा प्यारे बच्चों। क्या परमाणु के अस्थायित्व की व्याख्या, अस्थायित्व का मतलब कि रदरफोर्ड के मॉडल के अनुसार परमाणु अस्थायित्व अस्थायी नहीं होता प्यारे बच्चों, ये इन, इनके मॉडल के अनुसार ये निकल रहा था, परंतु परमाणु आपका क्या होता है, अस्थायी होता है। तो इसलिए रदरफोर्ड का जो परमाणु मॉडल रहा वो रदरफोर्ड परमाणु की अस्थायित्व की व्याख्या करने में असफल रहा। कैसे प्यारे बच्चों, अब ध्यान से समझिएगा, मैं पहले लाइन को, पहले पॉइंट को व्याख्या करने चल रहा हूं प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिएगा। जब जब रदरफोर्ड भैया बता दिए कि ध्यान से समझना कि ये कोई आपका नाभिक हो गया, अब नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, चक्कर लगाते चले जाते हैं। नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, चक्कर लगाते हैं। नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, चक्कर लगाते हैं। चलिए मान लेते हैं कि ये पहली कक्षा में इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहा था, ये हो गया आपका दूसरा, ये हो गया तीसरा और ये हो गया चौथा, ठीक। और एक और बनाना चाहो तो बना लो, ये हो गया आपका पांचवा। अब क्या करता है कि लोगों ने पूछा, ये बताओ रदरफोर्ड भैया कि जब इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाता रहता है तो नाभिक के चारों तरफ चक्कर लगाने वाले जो ये आवेशित कण इलेक्ट्रॉन बाबू हैं, ये धीरे धीरे अपनी ऊर्जा को लॉस करेंगे, धीरे धीरे अपनी ऊर्जा को हानि करेंगे। ऐसा तो है नहीं कि आप कोई कार्य करते रहो, कोई कार्य करते रहो, आप थको ना या आपकी ऊर्जा लॉस ना हो, ऐसा तो होता नहीं प्यारे बच्चों। तो ये जो इलेक्ट्रॉन होते हैं, ये इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं प्यारे बच्चों, लगातार जब नाभिक के चारों ओर घूमते रहते हैं तो लगातार घूमने के कारण इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा में हानि होगी, इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा में क्षति होगी, तो धीरे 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 इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा क्षति हो जाती है, इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा समाप्त हो जाती है प्यारे बच्चों। तो इलेक्ट्रॉन नाभिक में क्या होता है, गिर जाता है। इलेक्ट्रॉन नाभिक में क्या हो जाता है, गिर जाता है, जिसके कारण नाभिक क्या हो जाता है, नष्ट हो जाता है और परमाणु भी नष्ट हो जाता है।
तो इस बात का जवाब रदरफोर्ड के पास नहीं था। इस बात को रदरफोर्ड नहीं बता पाए प्यारे बच्चों, इस बात की व्याख्या नहीं कर पाए कि इलेक्ट्रॉन नाभिक में गिर जाता है तो परमाणु नष्ट हो जाते हैं, तो रदरफोर्ड इस बात को बता ही नहीं पाए। तो इस प्रकार प्यारे बच्चों परमाणु के स्थायित्व की व्याख्या रदरफोर्ड के मॉडल के अनुसार नहीं किया गया, इसलिए इनकी सबसे ये बड़ी कमियां थी प्यारे बच्चों, इसीलिए इनका जो नियम था वो कुछ हद तक असफल माना जा रहा था। एक बार मैं फिर से बता रहा हूं कि इस लाइन का मतलब है कि नाभिक के चारों तरफ घूमने वाले जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो वृत्तीय कक्षाओं में घूमते रहते हैं। ये रदरफोर्ड बता के गए, तो भाई बोले कि भैया जब वो वृत्तीय कक्षाओं में घूमते रहते हैं तो इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा तो हानि होगी कि नहीं, घूमने में इलेक्ट्रॉनों की ऊर्जा नष्ट होगी, तो इलेक्ट्रॉनों की ऊर्जा हानि होते होते इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा समाप्त हो जाती है। जब इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा समाप्त हो जाएगी तो इलेक्ट्रॉन माइनस नाभिक आपका प्लस क्या हो जाएगी, इलेक्ट्रॉन गिर जाएगा। और एक बात प्यारे बच्चों, जैसे जैसे इसकी ऊर्जा कम होती जाएगी वैसे वैसे इसकी त्रिज्या भी घटती चली जाती है, वैसे धीरे धीरे नाभिक के पास आता चला जाता है और इलेक्ट्रॉन नाभिक में क्या हो जाता है, गिर जाता है प्यारे बच्चों। तो इस प्रकार परमाणु नष्ट हो जाता है, तो परमाणु आपका स्थायी नहीं है। ये रदरफोर्ड के मॉडल के अनुसार निकल रहा था। तो प्यारे बच्चों ये सबसे बड़ी इनकी कमियां थी। सेकंड, अगली उन्होंने क्या किया कि रेखीय स्पेक्ट्रम की व्याख्या करने में रदरफोर्ड का मॉडल पूर्ण रूप से असफल रहा। प्यारे बच्चों रेखीय स्पेक्ट्रम की व्याख्या करने में रदरफोर्ड का जो मॉडल था वो पूर्ण असफल रहा। कैसे प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिएगा कि अगर इन्होंने बताया कि ये कोई नाभिक हो गया और नाभिक के चारों ओर घूमने वाले जो इलेक्ट्रॉन हैं, नाभिक के चारों ओर जो घूमने वाले इलेक्ट्रॉन भैया हैं वो लगातार इलेक्ट्रॉन की जो कक्षा है वो लगातार क्या है, बदल रही है। इलेक्ट्रॉन की लगातार कक्षा क्या हो रही है, बदल रही है। पहले इलेक्ट्रॉन यहाँ चक्कर लगा रहा था, फिर यहाँ चक्कर लगा रहा था, फिर यहाँ, जैसे जैसे इसकी ऊर्जा घटती जाती है वैसे वैसे इलेक्ट्रॉन का जो कक्षा है या इलेक्ट्रॉन के चक्कर लगाने वाला जो पथ है वो भी क्या होता है, बदलता जाता है। तो प्यारे बच्चों लगातार कक्षा बदलने के कारण, लगातार कक्षा बदलने के कारण इनकी जो लगातार कक्षा बदल रही है प्यारे बच्चों, इसके बदलने के कारण इसकी जो आवृत्ति होती है वो भी क्या हो जाती है प्यारे बच्चों, बदल जाती है। और लगातार आवृत्ति बदलने के कारण प्यारे बच्चों जो इलेक्ट्रॉन होते हैं, इलेक्ट्रॉन से जो उत्सर्जित स्पेक्ट्रम होता है, उत्सर्जित दो उत्सर्जित दो स्पेक्ट्रम होता है प्यारे बच्चों, वो सतत हो जाता है प्यारे बच्चों। क्या हो जाता है, सतत हो जाता है, यानी तमाम प्रकार के हर एक प्रकार का जो स्पेक्ट्रम है ये उत्सर्जित करने लगता है प्यारे बच्चों। जैस जो कि हम लोग जानते हैं कि जो परमाणु का स्पेक्ट्रम होता है वो रेखीय स्पेक्ट्रम होता है प्यारे बच्चों, न कि सतत होता है। ध्यान से समझिएगा कि जो परमाणु का स्पेक्ट्रम होता है वो रेखीय नुमा होता है, सतत नहीं होता। और इन्हों इनके मॉडल के अनुसार ये लगातार इलेक्ट्रॉन की कक्षा बदलने के कारण अनेक आवृत्तियों का अनेक आवृत्तियों का जो है ये विद्युत चुंबकीय तरंगे स्पेक्ट्रम उत्पन्न करेंगी प्यारे बच्चों। इस प्रकार ये जो है परमाणु के रेखीय स्पेक्ट्रम यानी रेखीय स्पेक्ट्रम की व्याख्या करने में असफल रहा। यानी मिला जुला के आपको इतना समझना है कि परमाणु का जो स्पेक्ट्रम होता है वो रेखीय होता है, परंतु इनके अनुसार सतत इन हो, होना चाहिए। तो प्यारे बच्चों, ये दो कमियां रदरफोर्ड की सबसे बड़ी कमियां थी और इन्हीं दोनों कमियों के कारण इनका जो मॉडल था वो असफल रहा। प्यारे बच्चों, आई होप कि आज की क्लास आपको जरूर समझ में आई होगी। प्यारे बच्चों, मिलते हैं आपको नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thank you all dear student. प्यारे बच्चों।